नमस्कार बाजार आज और कल में आप सभी का स्वागत है इस शो में हम आपको बताते हैं आज बाजार में कैसा रहा कारोबार साथ ही बताएंगे कल शेहरों में क्या हूँ आपकी स्ट्राटेजी बाजार पर स्ट्राटेजी बताने के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं जी बिजनस के मैनेजिंग एडिटर अनल सिंग्वी अनल जी बहुत स्वागत है सर आपका शो में साथी आज हमारे साथ कौन से खास महमान शामिल है शो में उनका तारूफ करा दे प्रॉफिट मार् रहे हैं और इसी किदम पर हफते भर की खरीदारी क्या की जा सकती है कोई पसंदीदा शेर आपका पॉजिशनल व्यू में बिल्कुल इंफाइक मुझे लग रहा है यह तेजी कंटिन्यू होगी और इसका एक मातर कारण है कि युएस में जो फिस्कल स्टिमुलस की जा का ज बिलेगी और मेरे ख्याल से जो गापिटल इंटेंसीव सेक्टर यहां पर भी हमने देखा है कि क्यों के हिसाब से क्यूटू में अच्छी इंप्रूमेंट पिनाशल में देखने को मिलेगी तो आई टी हमको अभी अच्छा सेक्टर लग रहा है और यहां पर स्वाती हमको पसंद है एक महिंद्र करेंट प्राइस पे आठ से दस दिन के लिए खरीदा जा सकता है और यहां पर हमको लग रहा है कि 901-902 का नियर टर्म का टागेट बन सकता है तो यहां पर एक शॉट टर पोजिशनल ट्रेड पॉसिबल है और अच्छा का सा रिस्क रिवाट दे सकत जहां पर निवेशकों को अच्छा अपसाइड मिलने की अभी भी पॉसिबलिटी रही जी पोजिशनल व्यू मतलब एक हफ़ते की खरिदारी टेक महिंद्रा में करने की सलाधिरे मारे आजके एक्सपर अविनाज गोरक्षकर तो ऐसे भी अविनाज जी विप्रो में अब की प्राइस काफी इंपॉर्टेंट रही और जैसे का है कि नॉमली 15-16 परसेंट का प्रीमियम मार्केट प्राइस को लेके बाइब प्राइस का ट्रैक रिकॉर्ड विप्रो का है तो मुझे लग रहा है कि हो सकता है कि करीवन 380-390 का निया इनो प्राइब प्राइस अगर करता है तो वह मार्केट को डेफिनेटली पसंद आएगा इनके पास काफी कैश है पहले भी तीन बाइब कर चुके है तो मुझा लग रहा है कि बाइब का साइज और जो प्राइस होगी वह नियर टर्म में स्टॉक को रिरेट करेंगा और अभी तक तो ऐसा लग रहा है कि 7 परसेंट के बढ़ने के बावजुद यहां पर खरीदारी का माहूल रहेगा क्योंकि मार्केट का अनुमा ने टी-स को देखने के बाद की बाइब की प्राइस विप्रो से भी शायद अच्छी तरह से एट्रेक्टिव होगी जिनका है बनाए रखे और कोई भी कर्रेक्शन अगर आता है तो अमेरी खाल से नियर टर्म और लॉंगर टर्म के लिए इसमें खरीदने की भी अपॉर्चिनिटी लग रहेगा जी ठीक है अब अब अबनाज जी आपसे जानना चाहेंगे लॉंग टर्म स्ट्राटेजी के स्टॉक में रखी जाएं स्वाति हमको लग रहा है कि city gas distribution space में अभी भी investment के मोके है और यहां पर हमको गुजरात गैस पसंद है कंपनी का क्लियर लीग ग्यास के प्राइस काट के बाद काफी confident है कि यह पास करें और जिससे वालिम ग्रोथ और की अच्छी तरह से बढ़ेगा इन्होंने यह भी काया कि second quarter में numbers पहले तिमाई से काफी अच्छे आने की उमीद है प्लस हमको लग रहा है कि जिस प्रकार का वॉल्यूम ग्रोथ इनको second half में बिलेगा वो काफी अच्छा रहेगा तो current levels पे हमको लग रहा है कि investment point of view से 6-12 मेंने के लिए इसको खरीदना चाहिए करीवन 390-400 का हमारा target price है और इसको अपने portfolio में include करिए हमको लग रहा है कि इस level से definitely एक अच्छा risk reward investors को मिल सकता है तो यह definitely 6-12 months का नजरिया लेके गुजरात गयास को करिए गुजरात गयास में long term strategy रखने की सला दे रहे है अबिनाज जी बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ आज शो में शामिल होने के लिए और शुक्रिया हमारे तमाम सहयोगियों का हम तक special research और खबरे पहुँचाने के लिए तो फिलाल आज के शो में बस इतना ही